नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. शुरुआत करेंगे खबरों की। uttar pradesh में आज योगी सरकार की अहम बैठक हुई। इसमें 14 प्रस्तावों को मंजूरी मिल गई है। लैब असिस्टेंट भर्ती से जुड़ा अहम फैसला भी लिया गया। आइए आपको ग्राफिक्स के माध्यम से बताते हैं कि सीएम योगी के कैबिनेट में वो कौन से फैसले लिए गए। तो योगी कैबिनेट में 14 प्रस्तावों पर लगी मुहर। यूपी में पर्यटन के लिए 4 पॉइंट स्वीकृत। आगरा, मथुरा, प्रयागराज में हेलीपैड, लखनऊ में रमाबाई स्थल में हेलीपैड बनाने को स्वीकृति। लोक निर्माण विभाग पुखराया बिनकी की राजमार्ग का चौड़ीकरण 42 किलोमीटर मार्ग करोड़ की लागत से पीपी मॉडल पर बनेगा। सरोजनी नगर में NCDC national centre for disease control का केंद्र बनाए जाएंगे। 30 वर्ष के लिए 2.5 एकड़ जमीन दी गई। लैब असिस्टेंट के लिए 25% प्रमोशन से बाकी सीधी भर्ती होगी। तो ये वो अहम प्रस्ताव हैं जो योगी कैबिनेट में पास हुए हैं। आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो 14 प्रस्तावों पर मुहर लगी है। चारधाम यात्रा शुरू होने से पहले Uttarakhand में गैर हिंदुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने की मांग उठने लगी है। शंकराचार्य परिषद के अध्यक्ष और शांभवी धाम पीठाधीश्वर स्वामी आनंद स्वरूप ने Uttarakhand सरकार से मांग की है। इस संबंध में उन्होंने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को पत्र भी लिखा है। स्वामी आनंद स्वरूप का कहना है कि देवभूमि Uttarakhand हिंदुओं की जन्मभूमि, कर्मभूमि और ऋषियों की तपस्थली है। देवभूमि की रक्षा करना उनका धर्म है, इसलिए उनकी मांग है कि Uttarakhand सरकार चारधाम यात्रा के दौरान Uttarakhand में गैर हिंदुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाए। गैर हिंदुओं के चिन्हीकरण के लिए सरकार लाइसेंस और परिचय पत्र जारी करे। उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांग पूरी नहीं होती तो उनकी काली सेना से जुड़े कार्यकर्ता खुद ही चिन्हीकरण का काम शुरू करेंगे।
Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर स्वामी जी को पत्र लिखा है कि इस पे तत्काल लाइसेंस बने, प्रवेश पत्र बने और जिनके पास गैर हिंदुओं का प्रवेश हो, चाहे वो मुसलमान हो, यहूदी हो और जितने भी विदेशी धर्म वाले लोग हैं, उन सबको तत्काल प्रतिबंधित किया जाए। और अगर प्रतिबंधित नहीं किया जाएगा तो काली सेना के लोग स्वयं खड़े होकर के उनका आईडी कार्ड चेक करने का काम करेंगे। क्योंकि यह प्रदेश, यह देश किसी के बाप का नहीं है और यह हिमालय हमारा मंदिर है, उसको बचाना हमारा धर्म है। चार धाम यात्रा के दौरान या केदारनाथ यात्रा के दौरान एक भी घोड़े वाला वहां अब दिखना नहीं चाहिए, नहीं तो हमारे पैसे पर पल करके हमारे ही गर्दन काटी जा रही है, हमारे लोगों पे हमले हो रहे हैं। ये कब तक बर्दाश्त किया जाएगा?
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए हमारे Uttarakhand ब्यूरो चीफ सुभाष गौड़ हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। सुभाष, बड़ा फैसला यहां पर संतों द्वारा लिया जा रहा है कि कोई भी गैर हिंदू इस चारधाम यात्रा में शामिल नहीं हो सकता। इसके बाद किस तरह की हलचल देखी जा रही है Uttarakhand में?
ये कहा जा सकता है कोरोना काल के बाद इस बार बेहतर तरीके से जो चार धाम यात्रा है Uttarakhand की वो शुरू होगी और उम्मीद की जा रही है कि इस बार यात्रियों की जो संख्या है वो पिछले 2 सालों की तुलना में इस बार बहुत ज्यादा होगी। और क्योंकि जिस तरीके से 2 सालों में कोरोना रहा उसके बाद स्थितियां इस बार थोड़ी साफ है। लेकिन बड़ी चुनौती इस बार ये भी है कि जिस तरीके से लगातार जो संत हैं, खासतौर से हरिद्वार के संत रहे, और जिस तरीके से संतों के द्वारा एक पत्र मुख्यमंत्री को भेजा गया और खासतौर से आनंद स्वरूप जो महाराज हैं उनके जरिए मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर ये कहा गया है कि यदि चार धाम यात्रा के दौरान हिंदू समाज के अलावा किसी अन्य समाज के व्यक्ति चार धाम यात्रा में जाते हैं या फिर चार धाम यात्रा को करते हैं तो उनके खिलाफ सरकार को कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। और सबसे बड़ी चीज ये है कि उन लोगों को यात्रा नहीं करनी चाहिए, उन लोगों को यात्रा से रोका जाना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा। और साथ ही एक बड़ी चेतावनी भी वो देते हुए नजर आए कि यदि सरकार ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया, यदि सरकार ने इसको लेकर कोई रूपरेखा नहीं बनाई तो वो खुद मैदान में उतरेंगे और काली दल के जो तमाम लोग हैं वो सड़कों पे उतर कर जो यात्री चारधाम यात्रा में जा रहे हैं, चाहे वो बद्रीनाथ जाएं, केदारनाथ धाम जाएं, यमुनोत्री जाएं या फिर गंगोत्री जाएं, इन सभी का आईडी कार्ड वो खुद चेक करेंगे। और जो हिंदू व्यक्ति नहीं होंगे उसके अलावा किसी और ये कहा जा सकता है कि धर्म के होंगे, उन लोगों पर वो कड़ी कार्रवाई भी करेंगे और उन्हें चारधाम यात्रा जाने से भी वो रोकेंगे। लेकिन इसके साथ ही एक बड़ी चुनौती ये भी है कि खुद पुष्कर सिंह धामी जो कि मुख्यमंत्री हैं Uttarakhand के, उन्होंने कहा है कि जो भी व्यक्ति चारधाम यात्रा में यात्रा करने पहुंचेगा उनका एक विस्तृत तौर से उनके I card मांगे जाएंगे, उनके वेरिफिकेशन किया जाएगा और कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि धार्मिक स्थलों पर किसी तरीके की क्षति पहुंचा सकता है, किसी तरीके का नुकसान कर सकता है, उन लोगों को धार्मिक स्थलों पर जाने से रोका जाएगा। लेकिन इसके साथ ही जो विपक्षी दल है कांग्रेस, उनकी तरफ से भी कई सवाल इस मामले पर खड़े उठने लगे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि चार धाम यात्रा केवल एक ही धर्म के लिए नहीं है, किसी भी एक जाति के लिए ये यात्रा नहीं की जाती है। जो भी व्यक्ति जाना चाहता है, क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जहां सभी धर्मों के लोग रहते हैं और एक साथ रहते हैं। ये किसी धर्म के साथ बांटने के मुझे नहीं लगता है कि प्रदेश को ऐसी जरूरत है और यही वजह है कि विपक्ष भी कहीं ना कहीं हमलावर इसको लेकर नजर आ रहा है।
जी
लेकिन कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि चार धाम यात्रा में, Uttarakhand की जो चार धाम यात्रा है उसमें हिंदू राज।
बिल्कुल सुभाष, और कहा जा सकता है कि आने वाले समय में इस मुद्दे पर और ज्यादा जो सियासी गर्माहट है वो देखने के लिए मिल सकती है। सुभाष, फिलहाल बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो ये पूरा मामला Uttarakhand से सामने आया है, जहां पर चारधाम यात्रा को लेकर कुछ साधु संत हैं, कुछ संगठन ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि गैर हिंदू जो अगर यहाँ पर प्रवेश करता है तो उनकी एंट्री नहीं होनी चाहिए, उनकी एंट्री पर पूरी तरह से बैन लगा देना चाहिए। और इसको लेकर उन्होंने पुष्कर सिंह धामी से मांग भी की है, जिसके बाद सियासत गर्माती हुई नजर आ रही है। वहीं औरैया सदर तहसील के मुंडी के गांव में भीषण आग से लगभग 500 बीघा फसल जलकर राख हो गई। वहीं जब तक दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंचती तब तक गांव के किसानों के गेहूं जलकर राख हो गए। और एक ही थाना मंगलपुर क्षेत्र के कचौसी रेलवे क्रॉसिंग से 200 मीटर दूरी पर दिशा में DFCF rail track पर सोमवार सुबह न्यू कंचौसी रेलवे स्टेशन बांध से नाइट ड्यूटी पर पैदल ट्रैक के ऊपर से कंचौसी कमरे पर लौट रहे DFC कर्मचारी पीछे से आ रही मालगाड़ी से सिर में टक्कर लगने से उनकी मौत हो गई। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बदायूं में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला, जहां कार से बाइक सवार को रौंद दिया। इस घटना में 2 लोगों की मौत हो गई। वहीं पूरा मामला दातागंज कोतवाली क्षेत्र के बैलाडांडी गांव के पास का बताया जा रहा है। तो ये तस्वीरें आप बदायूं की देख रहे हैं, जहां पर बदायूं में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला, जहां एक कार ने बाइक सवार को रौंद दिया। इस घटना में 2 लोगों की मौत हो गई है। ये पूरा मामला दातागंज कोतवाली क्षेत्र के बैलाडांडी गांव का बताया जा रहा है। बाराबंकी में बीजेपी का झंडा लगा सवारी गाड़ी में अधेड़ उम्र के व्यक्ति का शव लहूलुहान हालत में मिला। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने बताया कि धारदार हथियार से हत्या किए जाने के बाद प्लास्टिक में रखकर गाड़ी से ले जाकर ठिकाने लगाने की योजना बनाई जा रही थी।
कुछ देर पहले सूचना मिली कि थाना जैतपुर क्षेत्र में एक सफारी गाड़ी जिसमें एक व्यक्ति की डेड बॉडी है। इस सूचना पर तत्काल थाने की पुलिस और सभी उच्च अधिकारीगण फील्ड यूनिट के साथ डॉग स्क्वाड के साथ मौके पर पहुंचे हैं और घटनास्थल का वैज्ञानिक साक्ष्यों के संकलन करने के लिए बहुत गहनता से निरीक्षण किया जा रहा है। जो आसपास के लोग हैं, लोकल्स हैं, उनसे भी इस बारे में जानकारी की जा रही है। प्रथम दृष्टया ये लग रहा है कि इस व्यक्ति को किसी ने धारदार हथियार से मारा है, जिससे उसकी मृत्यु हो गई है और मृतक की जो है वो पहचान भी कर ली गई है। ये जगतपाल हैं जो बख्शी का तालाब लखनऊ के रहने वाले हैं। इनके परिवार को सूचना दी जा रही है और इस घटना में जो भी शामिल व्यक्ति हैं, जो प्रथम दृष्टया पुलिस को कुछ लीड्स मिली हैं, उनके आधार पर पुलिस कार्रवाई कर रही है।
बरेली एसपी सिटी ने फिल्मी अंदाज में आईपीएल गैंग का भंडाफोड़ किया, जो लंबे समय से शहर की तंग गलियों में इस पूरे आईपीएल पर लोगों की मोटी रकम लगाते थे। एसपी सिटी रविंद्र कुमार ने खुलासा करते हुए बताया कि इस अभियान को पूरा करने के लिए किला पुलिस की मदद ली गई।
जो बरामदगी हुई है उसमें 28 लाख और 41,870 रुपये, उसके अलावे 4 तलवार है और कुछ शराब की बोतलें हैं, पासबुक हैं, एटीएम कार्ड है, आधार कार्ड है, इत्यादि चीज़ हमें बरामद हुई है।
सर, जो खुलासा किया है, क्या खुलासा है, किस तरह से ये पूरा गैंग आता है?
कुछ दिन पूर्व हमें अपने एक मुखबिर खास के द्वारा एक इनपुट मिली थी आईपीएल सट्टा के संबंध में। इस सूचना पर हमने इस सूचना को वेरीफाई किया। इसमें प्रथम दृष्टया जो चीज़ें हमें लगी कि ये प्राइमा फेसी जो है सही प्रतीत हो रहा है, इसमें हमारी टीम जो है लगी हुई थी।
uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के विशेष शिक्षा अभियान को घर घर तक पहुंचाने और प्रदेश को शिक्षित करने के लिए तमाम कोशिशें की जा रही हैं और कुछ तस्वीरें भी आपके सामने हैं। आपको बता दें कि प्रदेश को शिक्षित समाज बनाने को लेकर जिला अधिकारी उमेश मिश्रा ने ऑनलाइन समीक्षा की। डीसीओ, डीपीआरओ, बीएसए समेत जनपद बिजनौर के ग्राम प्रधान और शिक्षक ऑनलाइन समीक्षा में जिलाधिकारी ने जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को निर्देश भी दिए।
में घुसता है तो उसको लगे कि हाँ नहीं, हमारा बच्चा, हमारा भविष्य सुरक्षित है। माननीय मुख्यमंत्री जी की भी यही इच्छा है, यही निर्देश उनके हैं कि यदि हम अपने प्रदेश को बहुत आगे बढ़ाना चाहते हैं तो हमें प्राइमरी एजुकेशन को बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा और ये बेहतर हो भी सकता है। बहुत सारे शिक्षकों ने इसको किया भी है, बहुत सारे प्रधानों ने इसको बहुत अच्छी स्थिति में लाया भी है। और मैं एक डॉक्यूमेंट्री बनवा रहा हूँ ऐसे शिक्षकों का, ऐसे विद्यालयों का, ऐसे प्रधान जी लोगों का जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। उनको हम प्रेजेंटेशन प्रदेश स्तर पर ले जाएंगे कि देखिए इन लोगों ने इतना अच्छा काम किया है। तो हम लोग आज के बाद से एक शुरुआत करें। आज मैं गया था कुछ मामलों में मुझे अच्छा भी लगा में, और कुछ मामले में हतोत्साहित भी हुआ मैं।
केदारनाथ वन्य जीव प्रभाग के धनपुर रेंज कार्यालय गौचर में हुआ वनाग्नि सुरक्षा गोष्ठी का आयोजन। वन क्षेत्र अधिकारी पंकज ध्यानी और पद्मश्री कल्याण सिंह रावत ने सरपंचों को दिए वनाग्नि को रोकने के सुझाव। वहीं वन्य क्षेत्राधिकारी पंकज ध्यानी ने कहा कि प्रभागीय वनाधिकारी के निर्देश पर वनाग्नि सुरक्षा अभियान के तहत हम लोगों ने गांव-गांव में जाकर गोष्ठी की जा रही है और आज पद्मश्री कल्याण सिंह रावत ने वन पंचायतों के सरपंचों को वनाग्नि को रोकने और जंगलों और पेड़ पौधों को बचाने को लेकर जागरूक किया।
आज हमारे बीच परम श्रद्धेय पद्मश्री और मैती आंदोलन के प्रणेता कल्याण सिंह रावत जी, जब मुझे पता लगा अपने गांव में है, तो इनका गांव मेरी रेंज में पड़ता है, तो मैंने इनसे आग्रह किया कि जो है मेरे यहाँ वन सरपंचों को जो है आप वनों से लगने वाली जो आग है उसके लिए जो है प्रोत्साहित रोकने के लिए प्रोत्साहित करें। तो मैंने जो है अपने डीएफओ साहब इंद्र सिंह नेगी जी की परमिशन के साथ जो है आज सरपंचों की एक गोष्ठी यहाँ पे की, जिसमें जो है वो आदरणीय रावत जी ने उनको जो है वनों में लगने वाली आग को रोकने के लिए जो उपाय है और उनको रोकथाम के लिए जो है एक संदेश दिया। वो लोग काफ़ी प्रेरित है।
फॉरेस्ट बंगले में धनपुर रेंज की ओर से, केदारनाथ वन प्रभाग की ओर से एक कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया गया था, जिसमें कि बहुत सारे गांव के जो वन सरपंच हैं उनको बुलाया गया था और उनको इस रूप से यहाँ पर प्रेरित किया गया कि वो किस प्रकार से अपने गांव के जंगलों को बचाने के लिए आगे आएंगे। और जो इस समय गर्मी का मौसम लगा है और आग का तांडव, अंदेशा है कि कई गांवों के आसपास के जंगलों में आग भड़क सकती है, तो उस आग से किस प्रकार से निजात पाया जाएगा और किस तरह से हम अपने जंगलों की रक्षा करेंगे।
सदियों से बैसाख महीने में बैसाखी के पावन पर्व से पिंडर घाटी के विभिन्न कस्बों और गांवों में आयोजित होने वाले पौराणिक मेलों का विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद शांतिपूर्ण संपन्न हो गए हैं। कालांतर में इन मेलों में देवी देवताओं के प्रतीक निशानों, डोलियों और देवी देवता अवतरित होने वाले पशुओं को ही मेलों में श्रद्धालुओं और मेलार्थियों के आकर्षण के केंद्र होते थे, जिनमें लोगों की अपार भीड़ उमड़ती रही।
हमारा पौराणिक मेला है और पौराणिक काल से चला हुआ आया है। हम हर वर्ष 5 गते को इस मोस्टली इस मेले को मनाते हैं। और जो हमारे यहाँ पे मलयाल देवता की झांकी होती है, तो मलयाल देवता हमारे आराध्य देव हैं, हमारे सभी 7 गांव मलयाल थोक के, तो हम इनको यहाँ पे पूजते हैं। और प्रत्येक वर्ष 5 गते बैसाख या 17 या 18 अप्रैल को इस कार्यक्रम को हम मनाते हैं। लेकिन हमने इस वर्ष इसको जरा इसका आधुनिकीकरण किया हुआ है, इसको 2 दिवसीय इसको।
चित्रकूट के अंतर्राज्यीय बस स्टैंड से बांदा चित्रकूट सांसद आर.के. सिंह पटेल ने सोमवार को झंडी दिखाकर चतुर्थ सड़क सुरक्षा सप्ताह का शुभारंभ किया और इस दौरान उन्होंने आम जनमानस से यातायात के नियमों का पालन करने की भी अपील की।
सड़क सुरक्षा के संबंध में माननीय भारत सरकार के मंत्री जी, माननीय प्रधानमंत्री जी, जो हमारे माननीय नितिन गडकरी जी हैं और माननीय मोदी जी हैं, और uttar pradesh की सरकार हमारी माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी और परिवहन मंत्री हमारे जो अभी नियुक्त हुए हैं, तो सब मिल करके सड़क सुरक्षा के संबंध में बड़ी चिंतित हैं सभी लोग, क्योंकि आए दिन बड़ी दुर्घटनाएं हो रही हैं और उन दुर्घटनाओं में नवयुवक हमारे ज़्यादातर रेशियो जो हम निकाला गया है, माननीय मंत्री जी ने जो सदन में जवाब भी दिया था, युवाओं का रेशियो जो हमारा 18 साल के ये बीच का जो युवा पीढ़ी है, उसमें जो रेशियो एक्सीडेंट का सबसे ज़्यादा युवाओं का है।
देवरिया के गौरी बाजार क्षेत्र में सोमवार की देर रात हुए भीषण हादसे में 6 लोगों की मौत हो गई, जबकि 4 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं हादसा प्राइवेट बस और बोलेरो के आमने सामने की टक्कर से हुआ था।
ये गौरी बाजार से रुद्रपुर वाले रोड पर जो है एक अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट हुआ है, जिसमें एक अनुबंधित बस और एक बोलेरो के बीच में टक्कर हुई है और जो अब तक हमारे पास सूचनाएं कंफर्म हैं उसमें 6 लोगों की अनफॉर्चुनेट डेथ हुई है। जिला अस्पताल में भी कुछ घायल आए हैं जिनको हम लोग रेफ़र भी कर रहे हैं और इसमें इस घटना में जो प्रभावित परिवार हैं उसके लिए हम लोग और सहायता वगैरह उपलब्ध कराएंगे।
सर, इस एक्सीडेंट के पीछे वजह क्या बताया जा रहा है? प्राइमरी क्या रहा है?
अभी जो प्राथमिक यही है कि दोनों गाड़ियों में भिड़ंत हुई है और भिड़ंत इस प्रकार से हुई है कि उसका इम्पैक्ट ज़्यादा था और अनफॉर्चुनेटली उसमें कुछ लोगों की डेथ हुई है। घटना के और कारणों का जैसे विश्लेषण होगा, एविडेंस होगी, फॉरेंसिक एविडेंस होगी, उसके बेसिस पे निष्कर्ष निकाला जा सकेगा।
फर्रुखाबाद में दबंगों के हौसले बुलंद हो गए हैं। दबंगों को अब पुलिस का डर नहीं है। बता दें कि दबंगों ने अपने घर की महिलाओं के साथ साथ अपने पड़ोसी अशोक के घर पर उसकी लाठी डंडों से जमकर पिटाई कर दी, जिससे अशोक गंभीर रूप से घायल हो गया।
क्या तुम मार? हाँ, डंडा लगे। हाँ,
गोंडा में सीएचसी पंडरी कृपाल में चिकित्सा अधीक्षक और कर्मचारी में विवाद के बाद नाराज आशा बहुओं और कर्मचारियों ने नारेबाजी कर अधीक्षक का घेराव कर और उन्हें बंधक बना लिया। प्रदर्शन कर रही दर्जनों आशा बहुओं और आशा संगठनों ने अधीक्षक पूजा जायसवाल के विरुद्ध नारेबाजी कर कार्य बहिष्कार किया।
सीएमओ साहब के साथ मैं फील्ड में था जी। जैसा आप लोगों को भी मालूम होगा कि अमृत महोत्सव चल रहा है, जिसके अंतर्गत कई सीएससी पीएससी पे मेला होना है। तो हम लोग हल्दर में वो कटरा के विजिट पर थे, तो यहाँ से पढ़ने कृपाल से डॉक्टर पूजा जायसवाल का फ़ोन गया हम लोगों को। उन्होंने बताया कि कुछ यहाँ पे कार्यकर्ता जो है, आशा कार्यकर्ता हैं, जो उनके साथ अभद्रता कर रहे हैं और उनको कमरे में बंद कर दिया है बाहर उनके चैम्बर के। तो इस सब घटनाक्रम के बाद।
हमीरपुर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी। पशु तस्करी के लिए बैलों से भरा एक कंटेनर पुलिस ने पकड़ा है। जानकारी के मुताबिक कंटेनर में पशु तस्करी चोरी छिपे बैलों को लेकर जा रहे थे।
ललपुरा थाने में एक कंटेनर पकड़ा गया जिसमें 29 बैल लदे हुए थे। इस संबंध में सूचना प्राप्त हुई थी जिसके आधार पर रोड को ब्लॉक किया गया था और ये पकड़ा गया। इसको गौशाला में सुपुर्दगी में दिया गया है। इसमें जो भी जिनकी गाड़ी है, जो ड्राइवर हैं और जिसके द्वारा ये कार्य किया गया था, इन सभी का पता लगाया जा रहा है और पूरे ग्रुप के विरुद्ध शीघ्र कार्रवाई की जाएगी। अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और इनके बारे में गहराई से छानबीन किया जा रहा है। तत्परता से कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
हरदोई में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर आयोजित प्रथम ब्लॉक स्वास्थ्य मेले का उद्घाटन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार आबकारी और मध्य निदेशक नितिन अग्रवाल ने फीता काटकर किया। वहीं 5 टीबी के मरीजों को पुष्टाहार और दवाएं भी दी हैं। इस मौके पर मंत्री ने दिल्ली घटना को गंभीर घटना बताया और कहा कि केंद्र सरकार इसको गंभीरता से देख रही है।
स्वास्थ्य केंद्र 52 में स्वास्थ्य मेले का आयोजन हुआ है, तो मुझे खुशी है कि अगले कुछ दिनों तक 23 तारीख तक ये पूरे जनपद में स्वास्थ्य मेले का आयोजन होगा। और माननीय मुख्यमंत्री जी जो स्वास्थ्य संबंध मेलों के माध्यम से पूरे प्रदेश में एक जो विभाग है वो जागरूकता भी पैदा कर रहा है और माननीय मुख्यमंत्री जी खुद बहुत संवेदनशील हैं स्वास्थ्य, जहाँ तक स्वास्थ्य महकमे का संबंध है, क्योंकि जितने भी संचारी रोग के कार्यक्रम हैं उन्होंने पर्सनली इसको मॉनिटर करते हुए पूरे प्रदेश में उसको लागू कराया। और आज आप देख रहे हैं कि पिछले 5 वर्षों में संचारी रोग में करीब 90% से ज़्यादा सुधार हुआ है।
हरदोई में वार्षिक निरीक्षण करने पहुंची आईजी लक्ष्मी सिंह ने पुलिस लाइन में मिशन शक्ति के तहत गठित जनपद के सभी थानों में सुरक्षा समितियों की महिलाओं के साथ वार्ता की और उनकी समस्याओं को सुना है।
हरदोई का वार्षिक मुआयना हमारे द्वारा संपादित किया जा रहा है और इस दौरान police line, police offices, account sections, head offices इनका परीक्षण किया गया है, इनके कार्य प्रणाली की समीक्षा की गई है और कल जो है 2 थानों का भी निरीक्षण किया जाएगा। साथ ही साथ आज हरदोई के सभी थानों में जो महिला सुरक्षा समितियों का मिशन शक्ति अभियान के तहत गठन किया गया था, उनकी आज बैठक करके उनके साथ वार्तालाप किया गया है। उनके अनुभवों को उन्होंने बड़े बेबाकी से हमारे साथ साझा किया है। हमारे से उनकी क्या अपेक्षाएं हैं उस पर भी चर्चा हुई है। इस मिशन शक्ति कक्ष और महिला सुरक्षा समिति के गठन के प्रति शासन की क्या मंशा थी, क्या प्राथमिकताएं हैं, क्या अपेक्षाएं हैं, इससे भी उनको अवगत कराया गया है। आशा करते हैं कि महिला सुरक्षा की दिशा में हरदोई में सार्थक कदम अब उठाए जाएंगे।
लखीमपुर खीरी में एक बार फिर दहला देने वाली घटना सामने आई है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री की थार गाड़ी के बाद आज लखीमपुर सदर बीजेपी विधायक योगेश वर्मा की काली स्कॉर्पियो ने दो बाइक सवारों को रौंद दिया। दोनों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई।
थाना कोतवाली क्षेत्र के बहराइच हाईवे पर एक मोटरसाइकिल और स्कॉर्पियो वाहन का आमने सामने टक्कर हो गई है। इस एक्सीडेंट में मोटरसाइकिल सवार दोनों व्यक्तियों की मृत्यु हो गई है। जिस स्कॉर्पियो से ये एक्सीडेंट हुआ था वो सदर विधायक जी का बताया जा रहा है। स्कॉर्पियो वाहन को और वाहन के चालक को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है। मृतकों के परिजनों से तहरीर प्राप्त करके आगे की विधिक कार्रवाई की जाएगी।
पीलीभीत में बीती रात शादी में जा रही तेज रफ्तार कार ने बाइक सवार होमगार्ड को टक्कर मार दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने गंभीर रूप से घायल होमगार्ड को जिला अस्पताल में भर्ती कराया। पौड़ी में स्वास्थ्य मेले के दौरान दिव्यांग बालक का दिव्यांग सर्टिफिकेट न बनने पर नाराज समर्थक नारी समर्थक भारत संगठन की प्रदेश प्रभारी कुसुम चमोली ने नाराजगी जताई। शहर के नगर पालिका के डमरू हॉल में स्वास्थ्य विभाग की ओर से आयोजित स्वास्थ्य मेले के दौरान एक दिव्यांग ब्लॉक के दिव्यांग प्रमाण पत्र न बनने पर समर्थ नारी समर्थ भारत संगठन के प्रदेश प्रभारी कुसुम चमोली ने नाराजगी जाहिर करते हुए स्थानीय जनप्रतिनिधियों पर सवाल उठाए। प्रयागराज में एजी जोन ने अधिकारियों को फटकार लगाई। दरअसल गूगल मीट के जरिए जोन के एसएसपी एसपी के साथ हाई लेवल मीटिंग की, जिसमें उन्होंने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। फूलपुर थाना क्षेत्र के ढोकरी गांव में 40 साल का अरविंद का शव आंगन में साड़ी के फंदे के लटका मिला। वहीं सूचना मिलते ही थाना police, field unit, dog squad, राजपत्रित अधिकारी द्वारा मौके मुआयना कर शुरुआती सबूत इकट्ठा किए।
यह पूरा मामला ग्राम ढोकरी थाना फूलपुर जिला प्रयागराज का है। इसमें पुलिस को सूचना मिली थी कि ढोकरी गांव में एक घर में दो लोग मृत अवस्था में हैं। उस सूचना पर तत्काल पुलिस टीमें, मैं फील्ड यूनिट, डॉग स्क्वाड मौके पर पहुंचे थे। मौके पर जाकर के पता चला कि एक ललिता देवी हैं जिनकी उम्र 80 साल है, वो मृत अवस्था में तख्ते पर पड़ी हैं। इसके आगे जाने पर आंगन में पाटन के सहारे एक साड़ी के फंदे से लटके हुए अरविंद मौर्य हैं, उनकी बॉडी हैंगिंग पोजीशन में पाई गई। मौके से 9 पेजेस का सुसाइड नोट पाया गया, जिसमें से 7 पेजेस एक कॉपी में लिखे हैं, जबकि 2 पेजेस एक स्टाम्प पेपर जैसी चीज़ पे लिखे हुए हैं।
सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र परिसर के 20 पेड़ों की नीलामी कर सरकारी राजस्व में 6,01,000 रुपए धनराशि का इजाफा किया गया। इस नीलामी में सरकारी बोली 1 लाख रुपए तय की गई थी। बोली में कुल 114 ठेकेदार ने प्रतिभाग किया। नगर स्थित सीएचसी सेंटर में डॉक्टर मरीजों की सुख सुविधाओं को पहले ही अपेक्षा और बेहतर करने को लेकर चल रहे भवन के नवीनीकरण कार्य के बीच अड़चन पैदा कर रहे अस्पताल परिसर में लगे 20 टिस के पेड़ों की सोमवार को नीलामी की गई।
ये जो हमारे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सितारगंज में यूकेलिप्टस के पेड़ थे, जिसके संबंध में आज हमने नीलामी बोली आयोजित की। क्योंकि मुख्य इसका जो उद्देश्य था वो ये था कि हमारे यहाँ एक निर्माणाधीन हॉस्पिटल है और निकट भविष्य में कहीं कोई अप्रिय घटना ना हो जाए, जनहित में इन यूकेलिप्टस के पेड़ों की नीलामी की गई, जिसमें विभिन्न क्षेत्रों से लोग आए और उन्होंने अपनी जो सिक्योरिटी धनराशि वो जमा कराते हुए और इस बोली में भाग लिया। तो इस प्रकार से जो हमारी अधिकतम बोली वो सोहेब एंड कंपनी रामपुर के द्वारा लगाई गई 6,01,000, तो अंतिम बोली उनके नाम छूटी है।
रामनगर गांव में पसरे हेपेटाइटिस सी और दूषित पानी मामले में संभल के IAS SDM अभिनव गोपाल ने बड़ा बयान दिया और कहा कि इस मामले की विस्तृत समीक्षा की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के तहत पूरे मामले की जांच कराई जाएगी। आपको बता दें कि News World India ने पहले भी इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था, जिसके बाद खबर का असर हुआ है।
यहाँ जो प्रकरण रामनगर असमौली क्षेत्र से आया है, जहाँ पर हेपेटाइटिस सी के जो मरीज़ हैं उनकी संख्या बढ़ी बताई गई है, तो यहाँ पर एक गहन समीक्षा की आवश्यकता है और इसके पीछे जो भी कारण है या जो भी प्रॉबेबल रीज़न हो सकते हैं कि जो कि यह जो गांव है ये सटा हुआ गांव है आपका असमौली शुगर मिल का, तो उसके पीछे क्या तथ्य हैं, तो उसके पीछे जो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड होता है उसके नॉर्म्स के हिसाब से इसकी पूरी गहन जांच कराकर, समीक्षा कराकर इसका कारण जाना जाएगा। और साथ ही साथ जैसा कि हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम भी गई थी और उन्होंने किट के माध्यम से इसकी जो सिवियरिटी थी वो भी जानने की कोशिश करी गई थी।
सहारनपुर में शाकुंभरी देवी मार्ग पर ग्राम चौड़पुर कला के निकट शाकुंभरी देवी के दर्शन से वापस आ रहे श्रद्धालुओं से भरी कार और बाइक के आमने सामने की जबरदस्त भिड़ंत हो गई और बाइक पर सवार दो व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस मौके पर पहुंचे, दोनों घायलों को उठाकर बेहट CHC में भर्ती कराया गया, जहां एक व्यक्ति ने दम तोड़ दिया। सहारनपुर में व्यापारियों ने दिए गए ज्ञापन में बताया कि नगर के गंगो मार्ग पर गैस एजेंसी लाइन की तरफ से नाले की दूरी सड़क से एक समान नहीं है। तकरीबन 50 मीटर नाला सीधा चलने के बाद अचानक नाले को दुकान के ठीक बाहर बना दिया गया है। उन्होंने मांग की है कि उक्त नाले को एक समान सीधा कराया जाना चाहिए। स्वामी प्रसाद मौर्य का इस्तीफा लेकर जाने वाले पूर्व विधायक और सपा प्रत्याशी रोशनलाल वर्मा बिल्डिंग और प्लॉट की नाप शुरू कर दी गई है। शिकायत के बाद राजस्व की टीम ने दलबल के साथ बिल्डिंग और प्लॉट की नाप की गई। राजस्थान की टीम पहुंचने पर सपा प्रत्याशी ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तारीफ में कसीदे पढ़ना शुरू कर दिया और न्याय की गुहार लगाई है।
शिकायत देखिए अतिक्रमण को लेकर के आई थी कि सरकारी ज़मीन पे जो है अतिक्रमण किया गया है, तो उसके लिए हम लोगों ने इसीलिए आज, क्योंकि एक शिकायत और भी रहती थी कि जो हमारे यहाँ के लोकल लेखपाल वगैरह हैं उनके अलावा भी हम लोग जो है वो अन्य क्षेत्रों के लेखपाल को भी लेकर के आए, तो इसीलिए आज हमने जो है एक संयुक्त टीम बनाई है और दो जगहों की हम लोग आज जांच कर रहे हैं, जिसमें एक संडा खास है और दूसरा ये जो प्रॉपर निगोही है।
अच्छा, ये देखने को मिला कि विधायक की खास तौर पर शिकायत विधायक के लिए थी, ऐसा कुछ है क्या?
नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे पास हमारा कार्य केवल ये है कि हमारे पास जो भी शिकायत करता हमारे पास आएगा हमें उसका समाधान।
केदारनाथ तीर्थ पुरोहित समाज ने शासन की ओर से भगवान केदारनाथ धाम को राष्ट्रीय धरोहर घोषित करवाए जाने को लेकर भारतीय पुरातत्व विभाग को भेजे प्रस्ताव पर घोर आपत्ति दर्ज कराई है। तीर्थ पुरोहितों का कहना है कि केदारनाथ मंदिर कोई ताजमहल नहीं है जिसे किसी व्यक्ति ने नहीं बनाया। पौराणिक धरोहर के साथ सरकार छेड़छाड़ कर रही है, जिसका घोर विरोध किया जाएगा। पीलीभीत में बीती देर रात दुकान में भीषण आग लग गई। शहर के बीचों बीच दुकान में भीषण आग लग गई। सूचना पर पहुंचे फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पाया। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।